dynasty जो है वो स्टार्ट होती है एक हज़ार एडी से। और Lahora dynasty इस्टेब्लिश किसके द्वारा की जाती है? संघर्म राजा, क्योंकि ऑलरेडी जो क्वीन दीदा है वो क्या कर लेती है अपना पैर पीछे कर लेती है, अपनी सत्ता को छोड़ के अपने नेफ्यू को क्या देती है, डायनेस्टी को इस्टेब्लिश करने की देती है। कहती है तू कर रहे और तू यहाँ से Lahora dynasty को इस्टेब्लिश कर, क्योंकि वो Lahora dynasty की आई होती है और वो अपनी सत्ता और किसी को थोड़ा ना देगी, वो अपने ही मायके वाले को देगी। तो इस तरह से क्वीन दीदा जो है वो Lahora के हैंड में अपनी सत्ता दे देती है और लगभग कहते हैं कि एक हज़ार इकहत्तर में ही इनकी डायनेस्टी ख़त्म होती है। शुरू होती है संगम राजा से और इसमें बहुत सारे जो हैं राजा हम देख सकते हैं यहाँ पे, अवंता, कलाशा, हर्षा, सुसाला, फिर सुसाला, फिर Jaisimha very important and Vanita Deva. Vanita Deva क्योंकि लास्ट रूलर है यहाँ की इस डायनेस्टी की, और कहते हैं कि इस डायनेस्टी में जिस डायनेस्टी स्टार्ट होती है एक हज़ार तीन से एक हज़ार इकहत्तर तक, और इस तरह से इस, इसमें जो राजा थे वो इतने अच्छे नहीं हैं, क्योंकि इसमें सब लोग अपने ही काम में, अपनी ही लस्ट में लगे हुए थे, अपने ही सुख में लगे हुए थे, क्योंकि जो फ्री में मिलता है ना उसको उस इंसान की कद्र नहीं होती। तो लास्ट में इनका जो रूलर होता है वनीता देवा वॉज लॉस्टेड एंड उसको नहीं देखा गया कि उसके बाद इन, इनकी जो सत्ता है वो किसके हाथ में गई होगी या कौन हिंदू इनको डिसेंड करेगा आगे। वैसे तो हिंदू रूल है, अफ़गानीज आए थे। अब ये तो हमने पढ़ लिया कि क्वीन दीदा एक हिंदू शाही थी, उसने क्या किया, अपने, अपने ही नेफ्यू को दे दिया ये पुंछ को, है ना, पुंछ का रहने वाला जो था वो अपने ही नेफ्यू को दे दिया। अब संगम राजा की शादी हो जाती है। अब इसका जो बेटा होता है उसको असेंड करता है, उसके, उसके आगे जो उसका राजपाट लेके जाने वाला होता है वो अनंत देव होता है। अनंत देव किसका बेटा होता है? संगम का। और अनंत को कंसिडर किया गया है एक वीक रूलर की तरह, क्योंकि, क्योंकि उसने क्या किया था, क्योंकि उसने नहीं किया था, उसके ही बेटा, उसका बेटे का नाम, नाम क्या है, कैलाश। तो कैलाश ने ही उसको क्या किया था, प्रेशराइज किया था कि छोड़ दे अब तू, मतलब कि अब तू पापा आप छोड़ दो, ये नहीं कर सकते आप, मैं, मेरी बारी है, मुझे राजपाट जीने दो। तो क्या कहते हैं कि वो रूलर तो वीक ही कहलाएगा ना, कि जो अपने ही बेटे के आगे झुक गया प्रेशराइज होके। कहते हैं कि आ, बाद में जो उसकी वाइफ होती है उसका आ, क्या कहते हैं, इस तरह से वो छोड़ के चला जाता है कैलाश। अनंत देव जो होता है उसका पापा कैलाश क्या करता है, रिवेल करता है अपने फादर के प्रति, और अनंत देव इस तरह से अपना ही बेटा उसके खिलाफ हो जाता है। तो अनंत देव अपने आप को ही सुसाइड, अपना ही किल कर लेते हैं अपने आप को। और अप, उसकी जो वाइफ होती है अनंत देव की, जो उसकी कैलाश की जो माँ होती है वो सती हो जाती है अनंत देव के साथ। अब ये हमें पता होना चाहिए कि क्वीन दीदा को फोर्सफुली सती किया जाता है उस टाइम पे, पर queen Dida was not, he She was a warrior queen and she was not at that time she didn't did sati. अपने आप को सती नहीं किया, बल्कि एक रानी घोषित किया, अपने आप को क्वीन घोषित किया वहाँ का। पर ये जो अनंत देव की पत्नी है वो क्विट कर लेती है सुसाइड को। इस तरह से आ, क्या कहते हैं, किंग कैलाश जो होता है वो उसका जो बेटा होता है वो क्या करता है, रूल सत्ता को संभालता है। एक ही साल में सत्ता संभाल ही रहा होता है तो मर ही जाता है। इस तरह से ये सारे किंग्स जो भी इसके बाद जो कैलाश, हर्ष, अब कैलाश का सन जो है उसका नाम है हर्ष, यहाँ पे लिखा है। तो ये हर्ष जो है अब इसकी अकॉर्डिंगली तो ये हर्ष जो था कैलाश का जो सन था वो अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा था, वो he was a good administrator. उसने कॉइन भी मिंट किए अपने नाम के, है ना। और धीरे धीरे क्या हुआ कि जब लोग उसके साइड हो रहे, मतलब लोग उसको मानने लगे, तो उसको घमंड हो गया इस चीज़ का और इस तरह से उसने अपनी ही लाइफ के साथ धोखा किया। इस तरह से वो क्रूअल राजा और कहते हैं कि टायरेंट हो बन गया था लास्ट में। लास्ट में लोग उसको हेट करने लगे थे उसके ही बिहेवियर से, क्योंकि उसने दो रूप दिखा दिए थे अपने हर्ष ने। अब जो कैलाश है, कैलाश का बेटा हर्ष, हर्ष का हर्ष तो अभी टायरेंट हो गया है। टायरेंट मतलब कि वो बहुत गंदा हो गया है। अब कोई तो अब गंदा रूल हो गया और लोग वहाँ पे पसंद नहीं कर रहे हैं राजा को, तो वहाँ से तो वो हटेगा ही ना। तो इस समय अब दो नेफ्यूज़ होते हैं किसके, कैलाश के, उशाला और सुसाला। अब ये दोनों ये तमाशा देख रहे होते हैं किस तरह से ये दोनों, हर्ष कितना मतलब कि नाकाम सिद्ध हो गया रूलर लोगों के सामने। तो इन दोनों की ये होती है कि हम दोनों अब जाएंगे रूलर का रूल करने। तो इस तरह से जो है वो हर्ष जो अकॉर्डिंगली हर्ष को आगे उसके बेटे के साथ होना चाहिए, पर आ, क्या होता है कि उशाला एंट्री कर लेता है Kashmir में एज अ Lahora dynasty, और उसके साथ आता है तोसा मादन और उसका ही ब्रदर जो होता है सुसाला, नेफ्यू होते हैं ना वो, एक्चुअली तो वो थ्रोन को एक्सेप्ट नहीं कर सकते क्योंकि कैलाश का बेटा होता है हर्ष, हर्ष का बेटा आगे जो आएगा वो आगे सक्सीड करेगा, लेकिन ये दोनों आके सक्सीड करने लगते हैं। इस तरह से जो हर्ष का बेटा, उसका जो बेटा होता है भोज, दोनों हर्ष और भोज दोनों का ही मर्डर कर देते हैं। कौन मर्डर करता है? ये यही सुसाला और ये सभी। तो इस तरह से अब जो सुसाला और भोज है वो मर जाते हैं, पर भोज का ही जो आगे बेटा होता है, भोज का भी बेटा होगा ना, तो भोज का बेटा होता है बिस्काचार। बिस्काचार जो होता है वो उसकी जो बिस्काचार जो होती है अब ये बताया गया है कि जो असामती असामती किसकी पत्नी होती है? ये कहते हैं भोज भोज की पत्नी होती है। भोज और क्या कहते हैं, हर्ष को तो मार देते हैं उशाला और सुशाला। और इस तरह से जो है असामती जो है वो अपने ही बेटे को लेकर यहाँ से भाग जाती है, मालवा में चले जाती है, क्योंकि उसको लगता है कि मेरे बेटे को भी मार देंगे, मेरे पति को मार दिया तो। बिस्काचार अकॉर्डिंगली तो बिस्काचार ने यहाँ बनना चाहिए था, क्योंकि इन दोनों को मार दिया गिराया गया तो Biskachar is the descendant but क्या होता है कि इन दोनों का राज चल रहा होता है तो इस तरह से क्रुएल्टी करते जाते हैं और लोगों को बुद्ध बनाते जाते हैं। Who was too young to succeed Biskachar बहुत ही छोटा था वहाँ राजा बनने के लिए, इसलिए वो वहाँ से चली जाती है। अब क्या होता है कि उशाला वॉज़ Kashmir का रूलर उस टाइम पे वो क्या कर देता है थ्रोन को ही सीज़ कर देता है और कहता है कि हम ही इसमें जो रूलर रूल करेंगे। अब सुशाला को लग रहा है कि भाई सुशाला सुशाला जो है वो अब राजा बनने की कोशिश करता है। अब उशाला तो बन गया था उस टाइम पे, वो हर्ष और उसको मार देता है, इस तरह से उनकी कहानी चलती है। लेकिन जो उशाला है वो नहीं देख सकता सुशाला। सुशाला कहता है कि उशाला को हटाओ, उछाल दो इसको यहाँ से, हटा दो यहाँ से। तो सुशाला जो है वो Kashmir में रूल करने की कोशिश करता है। अब सुशाला जो है वो Kashmir में रूल तो करता है, पर लोगों पे क्या कर रहा है, अत्याचार कर रहा है। अब कह रहे हैं कि जो अत्याचार करता है उसके टाइम पीरियड ज़्यादा नहीं होता। इस टाइम पे अब क्या हो रहा है, ग्यारह सौ बीस एडी में इसका चार अब ग्रोन अप हो जाता है, बड़ा हो जाता है उसका उसका अब उसका अब उस उसके जो चीफ होते हैं, जो उसके मैनेजर्स होते हैं, वो उसको हेल्प करते हैं फिर से थ्रोन में आने के लिए, वापसी करने के लिए और अपने पिता की संपत्ति को फिर से हड़पने के लिए। इस तरह से बिस्काचार जो होता है वो अच्छी लाइफ जीने लगता है और नेगलेक्ट करता है लोगों की किंगडम को। अब देखो सुसाला और उशाला जो है वो दोनों को सी उठा देता है वहाँ से और चीफ के माध्यम से वो वहाँ पे थ्रोन में तो पहुँच जाता है। बट जो अब उसको काम भी तो करना है, सिर्फ वहाँ पे सत्ता थोड़ा ना संभालनी है। काम नहीं करेगा तो किस तरह से लोग उसको पसंद करेंगे। पिशकाचार भी अपनी गुड लाइफ जीता है अच्छे से और बहुत सारे लोग हैं वो। अब अब सुसाला को भेज दिया गया होता है, वो कहाँ भेजा गया होता है, रजौरी में देश निकाला कर दिया गया होता है। तो इस तरह से वो वापस आ जाता है उस टाइम पे जब भिक्षाचार भी बड़ा हो जाता है और सुसाला भी। अब भिक्षाचार के साथ अब सुसाला का युद्ध होता है। अब सुसाला भिक्षाचार उसको भेजता है सोमपाल को रजौरी में कि इससे फाइट करो सुसाला से। तो जो सोमपाल होता है, जो उसने अपना चीफ भेजा होता है, वो हार जाता है किससे, सुसाला से। और फिर क्या होता है कि सुसाला फिर से राजा बन जाता है और विक्साचार तो हार जाता है ना अपना किंगडम। तो सुसाला फिर से बैठ जाता है और सुसाला को, परंतु क्या होता है कि वो हार तो जाता है सुसाला क्या कहते हैं, विस्काचार हार जाता है, पर उसको हार मंजूर नहीं। तो वो अपने चीफ को, औरों को, चीफों को भेजता है और उसको मरवा देता है और किल कर देता है। इस तरह से क्या होता है कि सुसाला सुसाला तो मर जाता है, पर विस्काचार अपना रूल चलाता रहता है। और इस तरह से जो अब सुसाला है तो सुसाला का बेटा भी तो होगा। सुसाला का बेटा एक अच्छा रूलर अच्छा नहीं कह सकते क्योंकि वो उस टाइम पे बहुत इम्पोर्टेंट होता था, हो जाता है। सुसाला का ही बेटा होता है जयसिम्हा। जयसिम्हा उस समय Kashmir में रूल कर रहा होता है। कहते हैं कि जो उसके सक्सीसर जो उसके आगे वाले जो आने वाली जो एंसेस्ट्रल थी या डिसेंडेंट थी, वो वाज वेरी वीक। वो अच्छे से काम नहीं कर रहे थे और अपना अपना एरिया को इंडिपेंडेंट कोशिश कर रहे थे, ना कि Kashmir में मिला रहे थे। इस तरह से जयसिम्हा जो थे वो उसने बहुत सारे किंग्स को जो है टेम्पल्स को रिस्टोर किया, श्राइन्स को रिस्टोर किया, फिर से रिपेयर किया। Numerous other activities was done by the Jaisimha. Jaisimha was good ruler because at that time Kalhan completed his multi volume of Rajatarangini book of kings. Rajatarangini हमने बात की थी जिसमें पांच uh, हो गए थे, जिसमें अवंती वर्मन के पांच पार्ट, वहाँ पे अवंती वर्मन की बात की गई है पार्ट फाइव में। तो यहाँ तक आते आते इलेवेंथ सेंचुरी में कल्हान पंडित की जो राजतरंगिणी थी वो आठ पार्ट्स बन चुके थे, उसके कंपाइलेशन हो जाती है। और उस समय ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि जो जयसिम्हा के टाइम पे जो कल्हान ने जो राजतरंगिणी लिखी थी वो उसके टाइम पे ही कंप्लीट हुई थी। और Lahora dynasty अब ये डिमोलिश हो रहा है क्योंकि इसके रूलर्स बहुत ही वीक थे, बहुत ही अपने ही सुख के लिए जी रहे थे, ना कि जनता के सुख के लिए, इसलिए इसका एंड होना बहुत ज़रूरी हो गया था। और Vamita Dev was dead in 1155। From here Vamita Deva was dead हो गया। इस तरह से हर एक तबके की हर एक रीजन में अपना अपना राजा चुन लिया और इंडिपेंडेंट हो गए। अब ट्वेल्थ सेंचुरी में अभी ये पूरा बिखर चुका है वमिता देव के द्वारा। अब Lahora dynasty यहाँ से ख़त्म होती है। अब यहाँ से शुरू होगा एक्सट्रीम लेवल पे हिंदू रूल। और हिंदू भी रूल जो है इसमें भी कुछ जो रूलर्स हैं उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, but at the same time ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आगे बढ़ेंगे हम बारहवीं शताब्दी से, ट्वेल्थ सेंचुरी हम पहुंच गए हैं। Eleventh century we completed from the six hundred AD.